चलो अब जो मेन काम है वो है एनिमेल को खाना खिलाना ये आजा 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 ये ओई ये तू कॉन है अरे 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 तो ये देखो ये जो जगा खाली है, इसको सबसे पहले fill up करना होगा, fill up कैसे करेंगे, सबसे पहले तो dart collect करेंगे, और जितना भी dart हमने collect किया, इसको यहां से भर देंगे, अब मेरे पास जितना भी fence है, उसको फटाफट एक बाद एक लगाते जाएंगे, complete हो चुका है, ले हम लोग इसको settled किया है, अब आगे बढ़ते हैं, घर में जाते हैं, और देखते हैं, क्या का माणा है, कौन है, तो सबसे पहले ये जो मेरा chest है, इसका जगा ठीक नहीं है, तो मैं सोच रहा हूँ कि पीछे का तिवार है, इसमें एक slab बनाएंगे, तो ये देखो, ये मेरा slab बन गया, अब slab को इस जगा पे प्लेस करेंगे, ताकि ये देखने भी अच्छा लगे, तो ये देखो, ये हमारा chest का जगा बन गया, अब इसमें हम दो chest रखेंगे, और इस chest में हम particularly खाना रखेंगे, चाहे हो अंडा, stick, mutton, fish, जो भी है, सिर्फ ये chest में जाएगा, दूसर इनको पहले pass करने दो, फिर हम जाएगे, अब वो चला गया, यहाँ से हम sids उठाते हैं, और बहर जाके animal को खाना खिलाते हैं, चलो, अरे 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 अरे, एक मिनिट, एक तलवार लेता हो, अरे अरे अरे, अरे अरे, ने, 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 मत, तू भी आजा, दूर से क्या किया हाल बनाके रखा है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है मैं क्या करूँ ऐसे डाट से कितना कौवर हो पाएगा पहले मेरा फर्म तोड़ा उसके बाद मेरा घर तोड़ा आईरन गोलम को हिट किया फिलाल इसी तरह से काम चलाते हैं और यहां पर एक दर्वाजा लगाते आज के दिन शुरू होने से पहले मुझे पता नहीं था मुझे क्या करना चाहिए लेकिन अभी जरूर पता चल गया कि मैं क्या कर सकता हूँ तुझे खतम कर सकता हूँ और यह मैं करके ही लेकिन क्रीपर को मारने से पहले एक काम करना है जो की है मेरा जो घर है उसको सेफ कर नहीं तो creeper कहीं भी कुछ भी कर सकता है तो फटाफट ये जो जगा है इसको पहले leveling करते हैं कुछ इस तरह से तो ये देखो ये हमारा पूरा पूरा leveling हो चुका है अब जो दूसरा काम है वो है घर के पास एक boundary wall create करना और उसके लिए मुझे जमीन खोदना होगा और इसको यहां पर जोड़ देंगे तो ये हमारा दूसरा काम खतम अब इसके बीच में मुझे एक wall लगाना है अब wall बनाने के लिए मुझे तीन चीज़ चाहिए एक stone, दूसरा sand और तीसरा पानी तो चलो सबसे पहले मुझे बहुत सारा stone चाहिए तो ये देखो cobblestone को ऐसे furnace में लगा दिया और इससे हम बनाएंगे stone अब जब तक ये stone बन रहे हम कुछ और collect करते हैं वो है sand तो अंधेरा हो चुका है sand collect करते-करते अब जितना भी हम sand लेके आये थे उसको हम furnace में देंगे क्योंकि sand से बनता है glass और glass को इस तरह से लगा के बनता है glass pen तो दोनों चीज़ collect हो चुके अब तीसरा और final चीज़ है पानी अब इस जगह से हम लोग start करने वाले हैं तो यहाँ पर दो stone लगाएंगे उससे 4-5 block छोड़के दो और stone लगाएंगे और बीच में लगाएंगे glass pen और सामने का जो portion है उसमें हम डालेंगे pan तो यह देखो यह हमारा first layer complete हो चुका है अब इसी तरह से चारों तरफ इसको देना है ताकि यह जो मेरा घर है यह cover में रह सके तो एक बार काम शुरू करते हैं और जितना जल्दी हो सके यह काम पहले निप्टाते हैं चारों तरफ यह full complete हो चुका है सामने का जो portion है वो सिर्फ बाकी है क्योंकि वही होगा असली खेल एक ऐसा design बनाएंगे ताकि zombie को हम लोग मार सके तो यहाँ पर फिलाल एक gate लगा देते हैं तो यह लोग gate और यहाँ पर हम लोग लगा दिया और side में जितना भी खाली portion है उसको हम stone से cover करेंगे हाँ design थोड़ा odd है लेकिन मेरा main जो मकसद है वो है creeper को पकड़ना और उसके लिए मैं कुछ भी करूंगा तो मेरा जो design है वो बनाने से पहले यहाँ पर जितना भी पानी है उसको साफ करना होगा तो लो इस तरह से दो slab लगा देंगे यह देखो पानी साफ हो गया अब हमें लगेंगे थोड़ा सा redstone तो redstone को कुछ इसी तरह से सजाएंगे ताकि एक बटन से वो दर्वाजा खोल जाए तो यह देखो यह हमारा design लगभग बन चुका है अगर मैं इस liver को खीचू तो एक साथ दोनों दर्वाजा खोलेंगे तो अब थोड़ा बहुत काम है फाइनली एक बर design ready हो जाते हैं उसके बाद दिखाते हैं सब कुछ तयार है अब चलो देखते हैं यह देखो यह हमारा design तो यह है दर्वाजा और यही से redstone आके यहाँ पर मिलते हैं तो यह अगर liver को में दबाऊंगा तो यह दर्वाजा खुल जाएंगे जब zombie यहाँ से आएंगे तो इसके अंदर ही उसको गिरना होगा और अगर by chance वो इस पर आ भी गए तो भी क्या मेरे पास iron golem तो है वो दिन आ चुका है अब सिफ सूरज ठलने की देरी एक बर सूरज ठल जाएंगे फिर मौत का नंगा नाच होगा पुलाँ चलो दर्वाजा खोल देगे चलो यह आजा कोई तो आजा creeper कहां है कोई ना कोई तो आजा सब को में मार दूगा वो देखो उस साइड पर जॉम्बी है लेकिन creeper तो कहीं देख नहीं रहा है यह देखो creeper लेकिन यहां से नहीं कर पाँँगा मुझे इसके लिए बाहर जाना होगा चलो फटाफट जाते आजा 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 मुझे मारेगा बहुत तंकिया है अब 4-5 किर पर एक साथ आ चुके है अब बार ये घर में गुष्ट देगा चलो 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 जंप नहीं आप आ रहा है ना कोशिश भी मत करना अगर कोशिश करेगा तो नीचे गिना गिना है तुझे अब दर्वाजा बंद करते बेटा बाहर तो तुम लोग नहीं चाब अब वोल कैसा लग रहा है मुझे मारने चला था अभी तो सिर्फ शुरुआत है बेटा एक बात समझ ले तु यहाँ पर फस चुका है अब तेरा जो बाप है ना क्रीपर उसको बुलाने का टाइम आते है तो चलो अब क्रीपर को ढूंडते हैं और देखते हैं वो भाज साब यह कहाँ साब अरे भाई साब किसमत देखो मेरा जिनको में ढूंड रहा था वो खुद मेरे पास चल के आया है मज़ा आने वाला है लेकिन उससे पहले एक काम करना होगा इनको खतम करेंगे यह आजा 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 मर जा चल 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 अब असली काम होगा कहा गया हो कहा गया सोज भी नहीं सकते आपके साथ क्या क्या होने वाला है तडपा तडपा के मारूंगा तुझे जब कुछ नहीं कर सकते तब कैसा लगता है अब तू देखेगा मुझे मारने आया था चलो यह है दूसरा स्टेज ब्लॉक करते इतना तकलिफ कोई नहीं दिया था मेरा फर्म तोड़ मेरा घर तोड़ इन्हों तो आयरन गोलेम तक को भी नहीं छोड़ा लेकिन बस जिस हातों से मैं उनको बनाया उसी हातों से अब तेरा मौथ होगा तडपा तडपा के मरेगा तू मर जाओ जल्दी जल्दी